यहाँ कार्यक्रम चल रहे हैं, जो जो भी है विकास का, अयोध्या का विकास का, वो सब इस प्रकार से यदि मुख्यमंत्री जी यहाँ आया नहीं करते तो कोई भी कार्य सुचारू रूप से हो नहीं पाता। इतनी भीड़ चल रही है रामलला के दर्शन में, जिससे तमाम परेशानियाँ हो रही हैं उनके नियंत्रण करने में, ये सब देख करके वो सब सुझाव देंगे। देखिए, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मुख्यमंत्री का आना तो स्वाभाविक है, क्योंकि इतने यहाँ कार्यक्रम चल रहे हैं, जो जो भी है विकास का, अयोध्या का विकास का, वो सब इस प्रकार से यदि मुख्यमंत्री जी यहाँ आया नहीं करते तो कोई भी कार्य सुचारू रूप से हो नहीं पाता। इसीलिए मुख्यमंत्री जी का यहाँ आना बहुत आवश्यक है, क्योंकि इस समय इतनी भीड़ चल रही है रामलला के दर्शन में, जिससे तमाम परेशानियाँ हो रही हैं उनके नियंत्रण करने में, ये सब देख करके वो सब सुझाव देंगे। साथ ही साथ जो यहाँ के विकास कार्य चल रहे हैं उसको भी देखेंगे, कितना हुआ कितना नहीं हुआ, क्यों अभी भी बहुत सी कार्य अधूरा हैं उसको पूरा करने के लिए। इसलिए जैसा कि पता चला है कि उनके कैबिनेट मंत्री भी आएंगे और प्रांतों की आएंगे, पूरा देश के लिए, पूरे देश के लिए किसी न किसी समय वो सब के सब आएंगे, रामलला का दर्शन करेंगे। यह दर्शन का सौभाग्य उन लोगों को प्राप्त होगा। तो इस उद्देश्य से जो आ रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी, वो बहुत अच्छी बात है। इससे जितने भी कार्य अधूरे पड़े हैं वो चालू हो जाएंगे और अच्छी प्रकार से संपन्न हो जाएंगे। अयोध्या का जो विकास की बात उन्होंने निश्चित किया है, उस स्थिति में यह नगरी पर्यटन नगरी के रूप में विकसित जाएगी, जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन गया है। इसमें और भी कार्य हैं जो संपन्न होंगे और उनके दृष्टि में है कौन कौन से कार्य अभी कराना शेष है, वो सभी कार्य पूरा हो जाएंगे। इसलिए मुख्यमंत्री जी का बराबर आना यही दर्शाता है कि किस प्रकार से उनकी लगन इस Ram Mandir के प्रति, अयोध्या के प्रति और यहाँ के जनता के प्रति, Uttar Pradesh की जनता के प्रति, देश की जनता के प्रति कैसी उनकी भावना है, वह इसी में दिखाई पड़ता है। ऐसे मुख्यमंत्री को मैं, मैं रामलला की ओर से धन्यवाद देता हूँ।